चलिए आगे बढ़ते हैं। हिमाचल प्रदेश के किन्नौर में हुए हादसे में मरने वालों की संख्या चौदह हो गई है। पहाड़ का एक बड़ा हिस्सा वहां सड़क से गुजर रही गाड़ियों के ऊपर गिरने की वजह से यह हादसा हुआ, जिसमें चौदह लोगों की मौत हो गई। अंधेरा होने की वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन को रात में रोक दिया गया था, लेकिन सुबह इसे फिर से शुरू किया गया। तो वहीं सी एम जयराम ठाकुर भी अब से थोड़ी ही देर में हादसे वाली जगह पर पहुंच जाएंगे। कल मौसम खराब होने की वजह से वो नहीं जा पाए थे।
हिमाचल के किन्नौर में एक बड़ा हादसा हुआ। पहाड़ का एक हिस्सा दरकने लगा और मलबा सड़क से गुजर रही गाड़ियों पर गिर गया। एक बस और कुछ गाड़ियां सड़क से खाई में गिर गईं, जिसकी वजह से कई लोगों की जान पर आफत आ गई। पहाड़ से लगातार मलबा नीचे गिर रहा था। आसमान में धूल उड़ती हुई दिखने लगी और पत्थर लगातार नीचे आने लगे। छोटे बड़े पत्थरों की शक्ल में पहाड़ का एक बड़ा टुकड़ा ही सीधा सड़क पर आ गया। हादसा इतना खौफनाक था कि सड़क पर खड़ी बस और गाड़ियां मलबे के साथ ही खाई में पहुंच गईं। बस का ड्राइवर खुशकिस्मत था जो हादसे से फौरन पहले रास्ता देखने के लिए बस से उतरा था,
जैसे हम वापस आने लगे तो ऊपर से जहाँ पत्थर गिर रहे थे वहाँ से ना गिरते हुए पीछे से ही गिर गए, जहाँ सारी गाड़ियाँ रुकी हुई थी।
लेकिन जब तक ड्राइवर वापस बस में बैठ पाता तब तक ना बस सड़क पर रही, न ही कोई और गाड़ी ही दिखी। और देखने वालों के होश उड़ गए। सरकारी एजेंसियों ने बिना देर किए मोर्चा संभाल लिया। गाड़ी समेत खाई में गिरे लोगों को सही सलामत निकालना सबसे बड़ी चुनौती थी, जिसके लिए I T B P के जवानों को मोर्चे पर लगाया गया। जवानों ने खाई में उतरकर मलबा हटाना शुरू किया। फावड़ों से खोद खोद कर मलबा हटाया गया ताकि मलबे के नीचे लोगों की तलाश की जा सके। कुछ खुशकिस्मत लोगों पर बचाव कर्मियों की नजर पड़ गई और उन्हें फौरन निकालकर बाहर लाया गया। ऐसे लोगों के लिए यह मौका दूसरा जीवन मिलने से कम नहीं था। लेकिन पहाड़ बचाव के काम में भी रुकावट डालते रहे। बीच बीच में पहाड़ से मलबा गिरता रहा, जिसकी वजह से ऑपरेशन को बीच में ही रोकना पड़ रहा था।
हमारा मेन जो फोकस है वो है कि अगर जब जब भी शूटिंग स्टोन आना रुक जाते हैं तो हम अपना रेस्क्यू स्टार्ट करें।
निकाले गए लोगों की मदद के लिए एम्बुलेंस को मौके पर बुला लिया गया। जवानों के साथ स्वास्थ्य कर्मियों की टीमें भी तैनात कर दी गईं और खुद मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर किन्नौर पहुंच गए। लेकिन पहाड़ से गिरा मलबा इतना ज्यादा था कि हादसे के कई घंटे बाद भी मलबा हटाया नहीं जा सका। अब तक कोई सही आंकड़ा तो सामने नहीं आया है, लेकिन एक बस के अलावा तीन से चार कारें भी खाई में गिरी। बस और गाड़ियों में कुल मिलाकर कम से कम पैंतालीस लोगों के होने का अनुमान है। खाई में गिरने वाली बस के ड्राइवर ने दावा किया कि जिस वक्त यह हादसा हुआ उस वक्त कारें और बस खड़ी हुई थी, मतलब रुकी हुई थी, क्योंकि बस के ड्राइवर को हादसे वाली जगह से कुछ दूरी पर पहाड़ से रेत गिरती दिखी थी। ड्राइवर बस रोककर आगे का रास्ता देखने के लिए पैदल ही चला गया और यह समझ गया कि रास्ता जाने लायक नहीं है, लेकिन जहां से रेत गिर रही थी हादसा वहां नहीं हुआ, बल्कि उससे भी कुछ मीटर पहले ही हो गया जहां गाड़ियां रुकी हुई थी। पहाड़ का एक बड़ा सा टुकड़ा टूटकर सीधा गाड़ियों और बस को अपने साथ खाई में ले गया।
इस वक्त की बड़ी खबर, ट्विटर ने रणदीप सुरजेवाला, अजय माकन और मणिकम टैगोर समेत उन सभी कांग्रेस नेताओं के अकाउंट को लॉक कर दिया है जिन्होंने राहुल गांधी के ट्विटर अकाउंट को लॉक किए जाने का विरोध किया था। News eighteen के अरुण सिंह की खबर है कि इन कांग्रेसी नेताओं ने राहुल गांधी के ट्विटर अकाउंट को लॉक करने के विरोध में मैं भी राहुल हैशटैग से ट्वीट किए थे, जिसके बाद ट्विटर ने कार्रवाई करते हुए इन कांग्रेसी नेताओं के ट्विटर अकाउंट को लॉक कर दिया।
भोपाल में यूथ कांग्रेस के सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने बेरोजगारी और महंगाई समेत कई मुद्दों पर राज्य सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। प्रदर्शन करने के लिए यूथ कांग्रेस के सभी कार्यकर्ता मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने के मकसद से सड़कों पर उतरे, लेकिन पुलिस के सख्त पहरे ने उन्हें मुख्यमंत्री आवास तक पहुंचने से पहले ही रोक लिया। पुलिस के रोके जाने पर कुछ प्रदर्शनकारी वहां लगी बैरिकेडिंग पर चढ़ गए और उन्होंने हंगामा तेज कर दिया। पुलिस की चेतावनी के बाद भी प्रदर्शनकारियों का हंगामा कम नहीं हुआ। फिर पुलिस ने भी सख्ती दिखाई और एक साथ कई गाड़ियों से पानी की बौछार शुरू कर दी। भीड़ को तितर बितर करने के साथ उन लोगों को भी निशाना बनाया गया जो बैरिकेडिंग पर चढ़े हुए थे। पानी की बौछार होते ही आगे खड़े प्रदर्शनकारियों में भगदड़ मच गई और कई लोग पानी की तेज बौछार से बचने के लिए वहां से पीछे की तरफ भाग गए। इस प्रदर्शन में यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी और कांग्रेस विधायक जयवर्धन सिंह भी शामिल हुए, जिनकी अगुवाई में यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने जमकर हंगामा किया। पानी की तेज बौछार से बचने के लिए कुछ प्रदर्शनकारी तो बैरिकेडिंग की आड़ में खड़े हो गए, जबकि कुछ पुलिस के सामने डटे रहे। जब वाटर कैनन का भी प्रदर्शनकारियों पर कुछ खास असर नहीं हुआ तो पुलिस ने उन्हें खदेड़ने के लिए लाठीचार्ज कर दिया। कई प्रदर्शनकारियों पर तो पुलिस की लाठी और पानी की तेज बौछार की दोहरी मार पड़ी, जिससे कुछ लोग सड़क पर गिर पड़े। हालांकि पुलिस इतने से नहीं रुकी, जो लोग वहां डटे थे उन्हें भी जबरन उठाकर पुलिस की गाड़ी में बिठाया गया और हंगामा कर रहे यूथ कांग्रेस के कई कार्यकर्ताओं को हिरासत में लिया गया। यूथ कांग्रेस के इस प्रदर्शन की खबर पुलिस को पहले से दे दी गई थी, इसीलिए पुलिस ने मुख्यमंत्री आवास के पास सुरक्षा के कड़े इंतजाम कर दिए थे, जिसकी वजह से कोई भी प्रदर्शनकारी वहां तक नहीं पहुंच सका। इस हंगामे से पहले भोपाल की सड़कों पर नारेबाजी करते हुए यूथ कांग्रेस के सभी कार्यकर्ता आगे बढ़े। पुलिस की बैरिकेडिंग के पास उन्होंने बहुत देर तक हंगामा भी किया। हालांकि कार्रवाई करने से पहले पुलिस ने उन्हें काफी देर तक समझाया भी।
और पुलिस यहाँ पर इस बात को जो मुख्यमंत्री सी एम हाउस का घेराव करने की फिराक में यहाँ पर कार्यकर्ता हैं, इनको रोकने की कोशिश कर रही है।
इस पूरे हंगामे के बाद कांग्रेस ने पुलिस के एक्शन को राज्य सरकार के इशारे पर की गई कार्रवाई बताया।
अनेक कार्यकर्ता घायल हुए हैं, महिलाओं पर लड़ चले हैं।
महंगाई, बेरोजगारी और पेगासस जासूसी मामले में कांग्रेस ने आगे भी इसी तरह के प्रदर्शन की चेतावनी दी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दोपहर करीब साढ़े बारह बजे आत्मनिर्भर नारी शक्ति संवाद कार्यक्रम में शामिल होंगे। पी एम इस कार्यक्रम में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शामिल होंगे और स्वयं सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं से बातचीत करेंगे। इस दौरान प्रधानमंत्री चार लाख स्वयं सहायता समूहों को एक हजार छह सौ पच्चीस करोड़ रुपए की सहायता राशि भी जारी करेंगे।
तालिबान से जारी जंग के बीच अफगानिस्तान के आर्मी चीफ वली मोहम्मद अहमदजई को उनके पद से हटा दिया गया। उन्हें ऐसे वक्त पर बर्खास्त किया गया जब तालिबान अफगानिस्तान के कई प्रांतों पर अपना कब्जा जमा चुका है। खबर है कि वहां की सेना में भी तालिबान के बढ़ते खतरे से खलबली है और इसी डर की कीमत आर्मी चीफ को चुकानी पड़ी। और इस बीच तालिबान ने कुछ और इलाकों पर अपना कब्जा जमा लिया। फराह से सामने आई तस्वीरों में तालिबान के समर्थक एक इलाके में अपना दबदबा जमाते दिखाई दिए। उन्होंने वहां तैनात सेना के एक जवान की हत्या करने के बाद उसके शव का पूरे शहर में जुलूस निकाला। उनके डर से पूरे शहर में कर्फ्यू जैसा माहौल दिखा। दुकानों पर ताले लटके नजर आए तो सड़कें वीरान दिखी। एक दूसरे इलाके में तो उन्होंने कई राउंड फायरिंग भी की। खबर है कि तालिबान अब तक अफगानिस्तान के पैंसठ प्रतिशत इलाके पर कब्जा जमा चुका है।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और बी जे पी महासचिव कैलाश विजयवर्गीय की जुगलबंदी का वीडियो सामने आने के बाद सियासी अटकलें लगनी शुरू हो गई। शिवराज सिंह चौहान और प्रदेश के दूसरे नेता कैलाश विजयवर्गीय के आवास पर रखी हुई भुट्टा पार्टी में पहुंचे थे, जहां सी एम और कैलाश विजयवर्गीय के बीच सुरीली जुगलबंदी देखने को मिली। यही नहीं, इस दौरान दोनों ने एक दूसरे के साथ गाने भी गाए। पहले कैलाश विजयवर्गीय ने माइक हाथ में थामा और शोले फिल्म का गाना ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे गाने लगे, जिसके बाद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी उनका पूरा साथ दिया। इस दौरान दोनों सीनियर नेताओं के बीच भी शोले के जय वीरू की तरह कमाल की केमिस्ट्री दिखाई दी। मुख्यमंत्री और पार्टी महासचिव की जुगलबंदी देख वहां मौजूद कई कैबिनेट मंत्री और दूसरे नेता भी तालियां बजाते नजर आए। दोनों नेताओं ने एक साथ कई गाने गाए और सबके सामने अपनी एकजुटता का भी प्रदर्शन किया।
उत्तर प्रदेश में बाढ़ के हालात काबू में आने का नाम नहीं ले रहे। संगम नगरी प्रयागराज पर पिछले चार दिन से पानी का कब्जा है।
और कब्जा भी ऐसा कि पूरा शहर लहरों पर तैरता हुआ दिख रहा है। लगातार एन डी आर एफ की टीमें लोगों को निकालकर ऊंची जगहों पर पहुंचाने में लगी हैं। कई इलाके पूरी तरह पानी में डूब चुके हैं। ऐसे घर कम ही हैं जिनमें पानी नहीं भरा है। फर्क बस इतना है कि किसी ऊंचे घर में पानी कुछ फीट है और कहीं कई फीट तक पानी जमा है।
पानी बढ़ता चला जा रहा है, कम होने का नाम ही नहीं है। बहुत परेशानी हो रही है, पूरा घर भर चुका है पानी से।
एक मंजिल से ज्यादा ऊंचे घरों में लोग ऊपर की मंजिलों में जमे हैं और जिनके घर एक ही मंजिल के हैं उन्होंने छत पर डेरा डाला हुआ है। आसमान से आफत की तरह बरसती बारिश मुश्किल बढ़ा रही है, इसलिए छतों पर लोगों को सिर ढकने के लिए भी जुगाड़ करना पड़ रहा है। लोगों के लिए खाने पीने का भी संकट है, इसलिए एन डी आर एफ की टीमें ऊंचाई पर जमे लोगों तक खाने का सामान भी पहुंचा रही हैं। और आफत केवल प्रयागराज में ही नहीं बल्कि अब यू पी के कई जिलों में पहुंच चुकी है। वाराणसी में भी गंगा गुस्से में है और घाटों से निकलकर काशी की गलियों तक पहुंच चुकी है। शहर के अहम रास्तों तक आखिरी बार गंगा नदी आठ साल पहले पहुंची थी।
दो हज़ार तेरह के बाद अब गंगा दो हज़ार इक्कीस में जब खतरे के निशान को पार कर गई तो बी एच यू ट्रामा centre तक भी पहुंच गई और लगातार बनारस में गंगा का जल स्तर बढ़ रहा है।
दूसरी तरफ भदोही में भी नदी का पानी शहर में दाखिल हो चुका है। पूरा शहर पानी में डूबा दिखने लगा है। सड़कों से लेकर घरों और दुकानों तक में पानी है। ज्यादा परेशानी इसलिए है क्योंकि बारिश भी थमने का नाम नहीं ले रही, जिसका मतलब साफ है कि पानी का स्तर अभी और बढ़ने वाला है।
इटली के सिसिली में जंगल की आग रिहायशी इलाकों की तरफ फैलने लगी है, जिससे लोगों के लिए बड़ा खतरा पैदा हो गया। यूरोप के कई देश इटली के जंगल भी पिछले काफी वक्त से सुलग रहे हैं, लेकिन रिकॉर्ड तोड़ गर्मी और तेज हवाओं की वजह से आग पर काबू पाना मुश्किल हो गया और जंगल की आग तेजी से फैलते हुए रिहायशी इलाकों की तरफ बढ़ने लगी। वहां से सामने आई तस्वीरों में हर तरफ आग की ऊंची ऊंची लपटें उठती दिखाई दी। पूरा इलाका धुएं से घिरा नजर आया। काफी बड़े इलाके को चपेट में ले चुकी आग एक हाईवे तक पहुंच गई। कई बस्तियों पर भी खतरा मंडराने लगा। आग को आगे बढ़ने से रोकने के लिए दमकल कर्मी पूरी ताकत झोंकते नजर आए। कई गाड़ियां आग बुझाने के काम में जुटी दिखी, लेकिन लपटें इतनी भीषण थी कि उनके आगे दमकल कर्मियों का भी बस नहीं चला। आग की चपेट में आने से लोगों की फसलें तक जलकर राख हो गईं। मजबूरी में लोग अपनी गाय भैंसों के साथ इलाका खाली करने को मजबूर हो गए। इस आग की वजह से जंगल का काफी बड़ा इलाका तबाह हो गया।
केरल में वैक्सीन लगवाने के बाद भी वायरस की चपेट में आने के चौंकाने वाले आंकड़े सामने आए, जिसने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की चिंता बढ़ा दी। News eighteen के रवि सिंह की रिपोर्ट है कि वहां टीका लगवा चुके चालीस हजार से ज्यादा लोगों को कोरोना हो चुका है। इनमें सबसे ज्यादा करीब बीस हजार मरीज केरल के पतनमतिट्टा जिले में मिले, जिनमें पहली डोज के बाद करीब पंद्रह हजार जबकि दूसरी खुराक ले चुके पांच हजार लोगों को कोरोना हो गया। इसी तरह केरल के कई और जिलों से ऐसी ही रिपोर्ट सामने आ रही। ऐसे में सूत्रों के मुताबिक स्वास्थ्य मंत्रालय को यह आशंका है कि कहीं कोई नया म्यूटेशन, नया वेरिएंट तो नहीं आ गया। लिहाजा इसकी जानकारी जुटाने के लिए मरीजों के सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए मांगे गए, ताकि यह पता लगाया जा सके कि आखिर वायरस का वो कौन सा रूप है जिसने वैक्सीन लगा लगवा चुके इतने लोगों को अपनी चपेट में ले लिया।
राजस्थान के परिवहन मंत्री अपने वायरल वीडियो पर घिर गए। राजस्थान की गहलोत सरकार में परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास अपने एक वीडियो के वायरल होने के बाद विपक्ष के निशाने पर आ गए। वो जयपुर के एक इलाके में पानी की समस्या से जूझ रहे लोगों की मदद के लिए पहुंचे थे, लेकिन वहां पहुंचते ही नगर निगम पर उनका गुस्सा भड़क गया।
नगर निगम में जो कोई होगा कमलेश जी, गरीब का पानी बंद नहीं होगा।
इस वीडियो के वायरल होते ही बीजेपी ने उनका इस्तीफा मांग लिया, साथ ही गहलोत सरकार पर भी निशाना साधा।
ये सरकार अभिमान की, दंभ की और अहंकार की सरकार है, इसलिए कोई व्यवस्था तो इनके यहाँ है नहीं।
विवाद बढ़ता देख खुद प्रताप सिंह खाचरियावास ने इस पर सफाई दी।
महिलाएं रो रही हो तो गुस्सा आना वाजिब है। गुस्सा आने का मतलब कोई आप उसको ऐसी तो वल्गर लैंग्वेज बोल नहीं रहे।
दिल्ली के नरेला इलाके में एक आदमी को गोली मार दी गई। हालांकि उसकी हालत अभी खतरे से बाहर है। घायल आदमी ने इस हमले का शक एक महिला पर जताया।
घर के बगल में ये झगड़ा हुआ था, उन्होंने बोला था कि तेरे को मरवा दूंगे।
भारतीय हॉकी टीम के कुछ खिलाड़ियों ने अमृतसर के स्वर्ण मंदिर में मत्था टेका। इस मौके पर शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने इन खिलाड़ियों का सम्मान भी किया। साथ ही राज्य के इन खिलाड़ियों को एक करोड़ रुपए का चेक भी दिया गया। भारतीय हॉकी टीम की खिलाड़ी वंदना कटारिया का पहले देहरादून और फिर हरिद्वार पहुंचने पर जोरदार स्वागत किया गया।
तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है सर, डी एम साहब हैं, एस पी सर हैं, तो सबका मैं बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहती हूँ।
हिमाचल प्रदेश में बढ़ रहे कोरोना संकट की वजह से स्कूलों को दस दिन के लिए बंद कर दिया गया। साथ ही दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों के लिए कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट लाना जरूरी कर दी गई। हालांकि जिन लोगों को कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज लग चुकी हैं, उनके लिए कोरोना का R T P C R test जरूरी नहीं होगा। आई सी सी ने टीम इंडिया और इंग्लैंड क्रिकेट टीम को पहले टेस्ट में स्लो ओवर रेट का दोषी पाया और आई सी सी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की पॉइंट्स टैली से उनके दो दो अंक काट लिए।
मध्य प्रदेश के झाबुआ में तेरह साल के एक लड़के ने घर के सामान से multi barrel rocket launcher system का मॉडल तैयार किया। बताया गया कि इस बच्चे ने टी वी पर इस रॉकेट लॉन्चर सिस्टम की तस्वीरें देखी थी, जिसके बाद वो इसे घर पर ही बनाने में जुट गया और कबाड़ का इस्तेमाल करते हुए उसने हूबहू वैसा ही रॉकेट सिस्टम तैयार कर डाला। तेरह साल के तनवीर ने इसका प्रदर्शन करके भी दिखाया। आठवीं में पढ़ने वाले तनवीर ने इस पूरे सिस्टम को अपने स्मार्टफोन से इस तरह जोड़ा है कि इसे दूर बैठकर फोन से ही चलाया जा सकता है। तनवीर के इशारे पर यह मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर जमीन पर आगे बढ़ता नजर आया। इतना ही नहीं, उसने इस सिस्टम के जरिए आतिशबाजी में इस्तेमाल होने वाले छोटे रॉकेट दाग कर भी दिखाए। तनवीर ने वहां कलेक्टर के सामने भी अपने इस मिनी रॉकेट लॉन्चर का प्रदर्शन करके दिखाया, जिसे देखकर वो भी हैरान रह गए।
हरियाणा के फरीदाबाद के खोरी गांव में मकानों को गिराने के बाद प्रशासन ने अब वहां फॉरेस्ट एरिया में किए गए अवैध निर्माण पर कार्रवाई तेज कर दी। बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद नगर निगम ने जंगल की जमीन पर करीब पाँच सौ हेक्टेयर में बनी इमारतों की पहचान कर ली और उनमें सूरजकुंड रोड पर बने कुछ फार्म हाउस भी शामिल हैं, जिन्हें एक एक कर तोड़ दिया गया। नगर निगम की टीम ने इस काम में खुदाई करने वाली कई मशीनों का इस्तेमाल किया।
कई घंटों तक चली इस कार्रवाई में प्रशासन ने अलग अलग फार्म हाउस में बनी सभी चीजों को गिरा दिया। इस दौरान नगर निगम और वन विभाग के कई अधिकारी खुद वहां मौजूद रहे।
जो नंबर्स हमें एम सी एफ या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एक ज्वाइंटली हमें बताएगा, उसके अकॉर्डिंग ही सबको लाइन से तोड़ा जाएगा।
इस दौरान बड़ी संख्या में पुलिस के जवान भी वहां तैनात किए गए ताकि सरकारी काम में कोई अड़ंगा न डाल सके।
महाराष्ट्र के कोल्हापुर में फिर से बैलगाड़ी रेस शुरू करने के लिए कई लोगों ने बैलगाड़ी पर सवार होकर विरोध प्रदर्शन किया। उन्होंने इस रेस पर सरकार के फैसले का विरोध किया क्योंकि वहां सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद सरकार ने इस पर पाबंदी लगा दी थी, जिसके विरोध में प्रदर्शनकारी अपनी बैलगाड़ी के साथ सड़क पर उतर आए। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि ये लोग बड़ी संख्या में इकट्ठा हुए और एकजुट होकर रैली निकाली। जिस रास्ते से ये लोग निकले वहां से दूसरी गाड़ियों का निकलना मुश्किल हो गया और एक वक्त ऐसा भी आया जब इन लोगों की वजह से जैम के हालात बन गए।
थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे लोगों की पुलिस से जोरदार झड़प हो गई। कोरोना से निपटने में नाकामी और लोकतंत्र की मांग को लेकर एक बार फिर हजारों लोग सड़कों पर उतर आए। लेकिन भीड़ आगे बढ़ी तो पुलिस की हथियारबंद टोली ने उसके रास्ते पर पहरा लगा दिया। इससे प्रदर्शनकारियों का गुस्सा और भड़क गया और वो पुलिस से ही भिड़ गए। जवाब में पुलिस ने भी आंसू गैस के गोले दागे। प्रदर्शन कर रहे लोगों को शांत करवाने के लिए उन पर रबर की गोलियां भी दागी गईं। इसके बावजूद गुस्साई भीड़ पर कोई फर्क नहीं पड़ा और उसने एक पुलिस बूथ को भी आग के हवाले कर दिया। हिंसक भीड़ को खदेड़ने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल भी किया गया, लेकिन पुलिस की सारी कोशिश धरी की धरी रह गई। लाख कोशिशों के बाद भी भीड़ का हंगामा शांत नहीं हुआ और वो इसी तरह सरकार के खिलाफ बवाल करते रहे।
लोकसभा का मानसून सत्र समाप्त होने के बाद कई पार्टियों के नेताओं ने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला से मुलाकात की। ये मुलाकात उनके दफ्तर में हुई, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद रहे। वहीं कांग्रेस की तरफ से सोनिया गांधी और अधीर रंजन चौधरी भी ओम बिरला से मिलने पहुंचे। उनके अलावा टी एम सी, अकाली दल और बी जे डी समेत कई दूसरी पार्टी के नेता भी वहां नजर आए। इस दौरान लोकसभा स्पीकर ने सभी दलों से आने वाले सत्रों में सदन की कार्रवाई के दौरान हंगामा न करने की अपील की।
उत्तराखंड के केदारनाथ में देवस्थानम बोर्ड को खत्म करने की मांग पर कई पुजारियों ने राज्य सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। इस बोर्ड का गठन त्रिवेंद्र सिंह रावत सरकार में किया गया था, जिसके तहत चारों धामों के प्रबंधन की जिम्मेदारी इसे सौंपी गई थी। और इसी मुद्दे पर कई पुजारी केदारनाथ मंदिर के सामने धरने पर बैठ गए। उन्होंने राज्य सरकार के फैसले पर अपनी नाराजगी जताते हुए खूब नारे लगाए। खबर है कि पुलिस और प्रशासन ने पुजारियों को केदारनाथ में प्रदर्शन की इजाजत नहीं दी, जिस पर उनका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया।
अगर आप में दम हो तो आप केदारनाथ में आए, हम लोगों के साथ आर पार की लड़ाई के लिए तैयार रहे।
काफी देर तक धरने पर बैठने के बाद प्रदर्शनकारियों ने मार्च भी निकाला।
मंदिरों का सरकारीकरण करना बंद करो, बंद करो, बंद करो।
देवस्थानम बोर्ड को खत्म करने की मांग पर पुजारी पिछले कई दिनों से अपना विरोध जता रहे हैं।
राज्यसभा में हुए हंगामे पर सदन के नेता पीयूष गोयल ने चिंता जताई। साथ ही उन्होंने विपक्ष पर हमला बोलते हुए दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की।
ये शर्मनाक बिहेवियर कोई सडन नहीं था, पूरे प्री प्री प्लान तरीके से पहले से सोच के आया जाता था कि इस हाउस को चलने नहीं देना। पूरी जांच के लिए स्पेशल कमेटी बिठाई जाए और वो कमेटी इसके हर पहलू में जाके कठोर से कठोर इस पे एक्शन लिया जाए।
राज कुंद्रा मामले के बीच साल भर पुराने एक केस में शिल्पा शेट्टी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। News eighteen के पारस दामा की रिपोर्ट है कि शिल्पा शेट्टी और उनकी मां के खिलाफ लखनऊ के हजरतगंज और विभूतिखंड थाने में दो एफ I R दर्ज है। शिल्पा और उनकी मां पर आयुषिस वेलनेस सेंटर के नाम पर लोगों से करोड़ों की ठगी का आरोप। इसी मामले में यू पी पुलिस की एक टीम मुंबई में शिल्पा शेट्टी के घर पहुंची और पुलिस ने उन्हें नोटिस दिया। बताया गया कि यह नोटिस शिल्पा शेट्टी और उनकी मां के बयान दर्ज कराने के लिए दिया गया। जिस वेलनेस सेंटर के मामले में यह केस दर्ज किया गया, शिल्पा शेट्टी उसकी चेयरपर्सन है, जबकि उनकी मां सुनंदा उसकी डायरेक्टर है। ओलंपिक्स में शामिल हुए खिलाड़ियों से राष्ट्रपति मिलेंगे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद टोक्यो ओलंपिक्स में शामिल होने वाले खिलाड़ियों से मुलाकात करेंगे। ये कार्यक्रम स्वतंत्रता दिवस से एक दिन पहले शनिवार को राष्ट्रपति भवन में होगा, जिसमें राष्ट्रपति ओलंपिक से लौटे इस दल की चाय पर मेजबानी करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने कर्नाटक के पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता विनय कुलकर्णी को जमानत दे दी। उन्हें बी जे पी नेता योगेश गौड़ा की हत्या के आरोप में पिछले साल गिरफ्तार किया गया था। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। इस दौरान दोनों के बीच राज्य में चल रही रेलवे समेत दूसरी योजनाओं पर चर्चा हुई।
हमारे यहाँ पर एक टनकपुर से बागेश्वर रेल लाइन प्रस्तावित है, उसके संबंध में बात हुई है।
राजस्थान के बाड़मेर में एक महिला ने कुछ लोगों पर गैंगरेप का आरोप लगाया। बताया जा रहा है कि यह घटना उस समय की है जब यह महिला अपने पति के साथ बाइक पर जा रही थी। दावा है कि इसी दौरान आरोपियों ने महिला और उसके पति का अपहरण किया और इस वारदात को अंजाम दिया। इन आरोपों के बाद पुलिस ने तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया। टीम इंडिया और मेजबान इंग्लैंड के बीच दोपहर से दूसरा टेस्ट मैच खेला जाएगा। यह मुकाबला भारतीय समय के मुताबिक दोपहर साढ़े तीन बजे से लॉर्ड्स में होगा। दिल्ली के पास हरियाणा के गुरुग्राम में टीके के लिए मारामारी होने लगी। वहां के एक वैक्सीनेशन सेंटर के बाहर से जो तस्वीरें सामने आई उनमें कुछ लोग टीके के लिए कई घंटे पहले ही वहां पहुंच गए। यही नहीं, कुछ लोगों ने तो फुटपाथ पर ही डेरा जमा लिया। कुछ महिलाएं तो छोटे छोटे बच्चों के साथ वहां नजर आईं।
वैक्सीन की वजह से कंपनी में कोई ले नहीं रहा है सर, ड्यूटी करने की वजह से आ रहे हैं।
लोगों ने इस मारामारी के लिए वैक्सीन की कमी को जिम्मेदार ठहराया।
भारी संकट में है, वैक्सीन का बहुत बड़ा समस्या है, भरपूर मात्रा में मिल कहाँ रहा है।
राजस्थान के धौलपुर में पानी के तेज बहाव में पुल को पार करना दो लोगों को भारी पड़ गया। नदी में उनका ट्रैक्टर पलक झपकते ही ऐसा डूबा कि फिर उसे ढूंढ पाना मुश्किल हो गया। इसके लिए गोताखोरों की एक बड़ी टीम को पार्वती नदी में तैनात किया गया। बताया गया कि ट्रैक्टर में कुल तीन लोग सवार थे, जिनमें एक की जान चली गई, लेकिन बाकी दो लोगों का कोई पता नहीं चल पाया। इस हादसे के बाद राहत और बचाव दल के कई लोग नदी में घंटों तक उनकी तलाश करते रहे, लेकिन उन्हें कोई कामयाबी हाथ नहीं लगी। घटना की जानकारी लगते ही वहां लोगों का हुजूम जुट गया, जो किनारे पर खड़े होकर नदी में बहे लोगों का इंतजार करते दिखे। लापता लोगों की तलाश के लिए पुलिस और अधिकारी भी मौजूदगी में रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया।
पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर के गिलगित बाल्टिस्तान में इमरान सरकार के खिलाफ लोगों का विरोध और तेज हो गया। उन्होंने पूरे इलाके में पानी, शिक्षा और दूसरी बुनियादी सुविधाओं की भारी कमी की पर नाराजगी जताई और इसके लिए इमरान सरकार को जिम्मेदार ठहराते हुए सड़कों पर उतरकर अपना विरोध जताया। एक इलाके से जो तस्वीरें सामने आई उनमें गुस्साए लोगों ने हाईवे को ट्रकों से जाम कर दिया, जिसकी वजह से वहां गाड़ियों की लंबी कतार लग गई। वहीं एक दूसरे इलाके में पीने के लिए मिल रहे गंदे पानी से परेशान होकर लोग धरने पर बैठ गए।
जो गटर का पानी हमारे साफ पानी में मिक्स हो जाता है, जिसकी वजह से बीमारियां बहुत सारे अमवात भी हो चुके हैं।
गिलगित बाल्टिस्तान के लोगों की परेशानियों की लिस्ट यहीं खत्म नहीं होती। स्कूल जाने वाली छात्राएं टीचरों के न होने पर प्रदर्शन के लिए मजबूर हो गईं।
हमारा हक खाया जा रहा है। वो टीचर्स तनख्वाह हमारे स्कूल के खा रहे हैं, लेकिन आ नहीं रहे, क्या मसला है?
प्रदर्शन की इसी तरह की तस्वीरें कई दूसरे इलाकों से भी सामने आई।
दक्षिण अमेरिकी देश बोलीविया से आग की हैरान करने वाली तस्वीरें सामने आई हैं। वहां जंगलों में ऐसी भयानक आग फैली कि सिर्फ तबाही के निशान दिखाई पड़े। कई एकड़ में फैली इस आग से इतना धुआं निकला कि सारा आसमान उससे भर गया। हाईवे के दोनों तरफ जलते जंगल लोगों में खौफ पैदा करते हुए दिखाई दिए, तो वहीं इनकी आग रात तक बुझाई नहीं जा सकी। जिन इलाकों में जंगल पूरी तरह से बर्बाद हो गए, वहां सिर्फ राख और मलबा ही नजर आया।
पश्चिम बंगाल के बागनान में एक बीजेपी कार्यकर्ता की पत्नी के रेप के मुद्दे को उठाते हुए बीजेपी कार्यकर्ताओं ने कोलकाता में विरोध प्रदर्शन किया, लेकिन हंगामा बढ़ता देख उन प्रदर्शनकारियों पर पुलिस ने सख्ती दिखाई। इन लोगों का आरोप है कि गैंगरेप के इस केस में पांच में दो आरोपी टी एम सी के हैं, लेकिन उनकी गिरफ्तारी अब तक नहीं हुई है। जिस पर बीजेपी कार्यकर्ताओं का गुस्सा फूट पड़ा और वो सड़क पर उतर आए। इतनी बड़ी तादाद में जुटे प्रदर्शनकारियों से पार पाना पुलिस के लिए मुश्किल हो गया। ऐसे में पुलिस वालों ने उन्हें हिरासत में लेना शुरू कर दिया, लेकिन यह भी इतना आसान कहां था। पुलिस उन्हें अपनी गाड़ी में बैठाने के लिए जद्दोजहद करने लगी। कुछ को गाड़ी में बैठा भी लिया, लेकिन उन्होंने ममता सरकार के खिलाफ नारेबाजी जारी रखी। प्रदर्शनकारियों में बीजेपी महिला मोर्चा से जुड़ी कुछ महिलाएं भी थीं, जिन्हें गाड़ी में जबरन धकेला गया। इन हालात में भी वो अपनी आवाज बुलंद करने से पीछे नहीं हटी।
ममता की सरकार देखिए किस तरह से अत्याचार कर रही है
इस बीच राज्य के बी जे पी महिला मोर्चा की अध्यक्ष सामने आई और उन्होंने इस केस में पुलिस के काम करने के तरीके पर सवाल उठा दिए।
मेन जो दो अक्यूज उसको क्यों नहीं अरेस्ट किया गया अभी तक? माने हम लोग क्या ये बोलेंगे कि वेस्ट बंगाल पुलिस इतना इनकेपेबल है?
काफी देर तक चले हंगामे के बीच पुलिस ने कई प्रदर्शनकारियों को हिरासत में लिया और अपने साथ थाने ले गई।
दिल्ली के पास उत्तर प्रदेश के नोएडा से हैरान करने वाला एक वीडियो सामने आया, जिसमें एक लड़की ने चलती गाड़ी में डांस किया, जिसका वीडियो वायरल हो गया। और इस वीडियो में साफ दिखा कि सामान ढोने वाली गाड़ी में सवार कुछ लोगों के बीच इस लड़की ने खड़े होकर चलती गाड़ी में डांस करना शुरू कर दिया। उसने इस बात की भी परवाह नहीं की कि ऐसा करने से वो नीचे गिर सकती है और उसे चोट भी लग सकती है और उसकी जान तक जा सकती है। वो कुछ देर तक इसी तरह नाचती रही।
यूरोपीय देश ग्रीस में जंगलों के जलने का सिलसिला अब भी खत्म नहीं हुआ। वहां एविया द्वीप से तबाही की तस्वीरें सामने आई। जंगल के कई हिस्सों में धधकते शोलों को बुझाने के लिए वहां के लोग आगे आए, जिन्होंने कई जगहों पर खुद जाकर ही मोर्चा संभाल लिया। लोग वहां अपनी गाड़ियों से पहुंचे और आग बुझाने में जुटे नजर आए। कुछ लोगों ने पेड़ों को काट दिया ताकि आग आगे न बढ़ पाए, तो वहीं कुछ लोगों ने उस पर मिट्टी डालकर बुझाने की कोशिश की। आग बुझाने के लिए जुटे किसानों ने कहा कि अब यह उनके अकेले के बस की बात नहीं।
Some help here. We need some help. We are fighting alone seven days now.
वहीं दूसरी तरफ प्रशासन ने दावा किया कि आग बुझाने के लिए दमकल और वन विभाग के लोगों ने पूरी ताकत झोंक दी, जिसके लिए नौ सौ दमकल कर्मियों की तकरीबन पचास टीमों की तैनाती की गई। तीन अगस्त से सुलगते जंगलों पर काबू पाने के लिए पानी की बौछार के साथ कई लीटर केमिकल छिड़का गया, जिससे आग पर काफी फर्क पड़ा। लेकिन कुछ हिस्सों से उठता धुआं इस राहत के काम में अड़ंगा बनता दिखाई दिया।
संगम नगरी प्रयागराज में गंगा के उफान पर आने के बाद पानी रिहायशी इलाकों में घुस गया। गंगा नदी वहां खतरे के निशान से तकरीबन डेढ़ मीटर ऊपर बह रही है, तो वहीं यमुना नदी एक मीटर ऊपर। टोंस नदी ने तो जबरदस्त तबाही मचा रखी है। तस्वीरें, दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से बाढ़ का पानी हर घंटे नए इलाकों में घुसता हुआ नजर आ रहा है। सड़कों और गलियों में पानी भर गया, कई मोहल्लों में कमर तक पानी भर गया है। ऐसे में लोगों को खाने पीने की दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि बाढ़ में फंसे लोगों को निकालने की प्रशासन पूरी कोशिश कर रहा है।
अगले हफ्ते से नए केंद्रीय मंत्री जन आशीर्वाद यात्रा शुरू करने वाले हैं। News eighteen के अमिताभ सिन्हा की रिपोर्ट है कि सोलह अगस्त से उनतालीस नए मंत्रियों की यात्रा की शुरुआत हो जाएगी, जो बाईस राज्यों में होगी और इस दौरान उन्नीस हजार किलोमीटर से ज्यादा की उनतालीस जन आशीर्वाद यात्रा निकाली जाएंगी, जिनमें उन्नीस राज्यों के मंत्री शामिल होंगे, जो दो सौ पैंसठ जिलों में जाएंगे, जहां वो लोगों से संवाद करेंगे। सूत्रों के मुताबिक राज्य मंत्री सोलह अगस्त से जबकि कैबिनेट मंत्री बीस अगस्त से यात्रा निकालेंगे। इस मुद्दे पर बी जे पी अध्यक्ष जे पी नड्डा ने भी सभी मंत्रियों से तीन दिनों तक बैठक भी की, जिसमें जिनमें जिसमें यह प्लान तय किया गया। यू पी में बी जे पी अगले हफ्ते किसान पंचायत करेगी।
यू पी में बी जे पी सोलह और सत्रह अगस्त को बड़ी किसान पंचायत करेगी। इसमें सी एम योगी आदित्यनाथ भी करीब दो सौ किसानों से मुलाकात करेंगे। ओडिशा के सी एम नवीन पटनायक ने ओलंपिक्स में खेलने वाले राज्य के पुरुष और महिला हॉकी टीम के खिलाड़ियों को सम्मानित किया। उन्होंने बीरेंद्र लाकड़ा और अमित रोहिदास को ढाई ढाई करोड़ रुपए का चेक दिया और उन्हें डी एस पी भी बना दिया। साथ ही महिला टीम की खिलाड़ी नमिता और दीप को पचास पचास लाख रुपए का इनाम दिया।
उड़ीसा सरकार बहुत सपोर्ट किया है हॉकी इंडिया को, हॉकी मैन एंड वुमेन को।
राज्यसभा में केंद्र सरकार ने कोरोना की दूसरी लहर के दौरान ऑक्सीजन से हुई मौतों पर जवाब दिया। केंद्र ने जानकारी दी कि उसे आंध्र प्रदेश सरकार ने बताया कि मई में कुछ लोगों की ऑक्सीजन की कमी से राज्य में मौत हुई थी। प्रधानमंत्री मोदी अपने काम से मिसाल बनी सेल्फ हेल्प ग्रुप की कई महिलाओं से दोपहर साढ़े बारह बजे मुलाकात करेंगे। इस कार्यक्रम का नाम आत्मनिर्भर नारी शक्ति से संवाद होगा। दिल्ली के आदर्श नगर के एस एच ओ सी पी भारद्वाज को सस्पेंड कर दिया गया। उन पर पिछले दिनों कुछ लोगों से बदसलूकी का आरोप लगा था। मुफ्त वैक्सीन और कॉलेज खोलने की मांग पर पश्चिम बंगाल की जादवपुर यूनिवर्सिटी के छात्रों ने अनोखा प्रदर्शन किया। कोरोना की वजह से जादवपुर यूनिवर्सिटी बंद है, इसलिए इन छात्रों ने यूनिवर्सिटी के बाहर सड़क के किनारे बैठकर पढ़ाई की।
जादवपुर विश्वविद्यालय के छात्र आज सड़क पर बैठकर क्लास लगा रहे हैं और मांग ये कर रहे हैं कि कॉलेज यूनिवर्सिटीज को खोला जाए।
सड़क किनारे बैठे छात्रों को पढ़ाने के लिए यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर भी वहां पहुंचे और उन्होंने छात्रों की मांग का समर्थन किया।
कोविड प्रोटोकॉल है हेल्थ के लिए, वो प्रोटोकॉल मानकर स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी खुलना जरूरी है।
अफ्रीकी देश अल्जीरिया से डरा देने वाली तस्वीरें सामने आई हैं। वहां की राजधानी अल्जीयर्स के पास मौजूद कबायली प्रांत के जंगलों में आग धधक उठी और वो फैलती हुई चली गई, जिसने जंगल के कई जगहों पर झाड़ियों और पेड़ों को बर्बाद कर दिया और उससे इतना धुआं उठा कि उसने जंगल के ऊपर धुएं का एक बादल बना दिया। इस आग से लोगों में दहशत भर गई क्योंकि इसने इंसानी आबादी में भी काफी नुकसान पहुंचाया। कई घरों और फार्म हाउस में आग की लपटों का तांडव देखा गया, जैसे दमकल कर्मी ने काबू किया और कुछ कारें भी इसकी जद में आ गई, जिन्हें बाद में लोगों की मदद से बुझाया गया। लेकिन तब तक आग इस इलाके की सूरत पूरी तरह से बदल चुकी थी।
बिहार की राजधानी पटना से प्रदर्शन का एक वीडियो सामने आया। वहां कुछ लोगों ने एक कारोबारी की हत्या के विरोध में सड़क को जाम कर दिया और पुलिस प्रशासन के खिलाफ गुस्सा जाहिर किया। पटना के पास के बेहटा के लोगों ने बीच सड़क पर कारोबारी का शव रखकर जमकर नारेबाजी भी की।
बेटा प्रभारी मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, बेटा थाना मुर्दाबाद।
सड़क पर टायर जलाकर विरोध कर रहे लोगों का कहना था कि बीते कुछ दिनों में हत्या की कई घटनाएं हुई हैं, फिर भी पुलिस की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया गया, जिसके बाद उन्हें यह तरीका अपनाना पड़ा। बताया गया कि जिस व्यापारी का शव रखकर यह हंगामा किया गया, उसकी मौत मंगलवार रात को लूट के इरादे से आए कुछ बदमाशों ने की। सोने चांदी की दुकान चलाने वाले मंटू गुप्ता की दुकान पर छह लुटेरों ने धावा बोल दिया। उन्होंने दुकान के कर्मचारी से मारपीट की और मालिक को गोली मारने के बाद सामान लूटकर फरार हो गए।
बंदूक से हमको मारा, भैया को भी मारा, गोली चलाया, दो तीन को फायर किया अंदर, सब लूट लूट मार कर दिया।
पटना में बढ़ती वारदात के खिलाफ दुकानदारों ने विरोध जताते हुए जल्द से जल्द आरोपियों को गिरफ्तार करने की मांग की। इस दौरान वहां कई लोग जुटे और थाना प्रभारी को सस्पेंड करने के लिए भी प्रदर्शन किया।
इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, ये गीत आपने जरूर सुना होगा और बहुत से लोगों को ये गाना याद भी होगा। लेकिन क्या आपको इस गीत को गाने वाली बॉलीवुड सिंगर पुष्पा पगधारे याद है? हो सकता है बहुत सारे लोग उनका नाम भी ना जानते हों, लेकिन वही पुष्पा जिनका गीत हम अक्सर गुनगुनाते हैं, वो आज ईश्वर के सामने आंसू बहा रही हैं और सरकारों से एक ही गुजारिश कर रही हैं।
शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना।
जिस ईश्वर की भक्ति को अपने सुरों से पुष्पा पगधारे ने अमर बना दिया, आज उसी ईश्वर के सामने वो हर रोज जिंदगी के लिए संघर्ष कर रही है। जीवन की मुश्किलों के सामने भगवान पर विश्वास कम ना हो जाए, इसलिए रोज पूजा करती हैं। उन्नीस सौ छियासी में आई फिल्म अंकुश में पुष्पा पगधारे ने जो गाना गाया वो पैंतीस साल बाद भी उतनी ही शिद्दत से गाया जाता है।
हम चले नेक रास्ते पे, हमसे भूल कर भी कोई भूल होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना।
वक्त के साथ पुष्पा का ये गीत तो लोगों को याद रहा, लेकिन उसे गाने वाली आवाज का दर्द दुनिया ने अनदेखा कर दिया। मराठी और हिंदी सिनेमा के कई गाने गा चुकी पुष्पा जिंदा रहने के लिए मुंबई के माहिम में दिन रात संघर्ष कर रही हैं।
हर कलाकार को उन, उनका जो ये मानधन है वो बढ़ाना चाहिए, ताकि हमारे आगे कुछ चल सकता है। सबकी परिस्थितियां ऐसी है कि तीन हजार एक सौ पचास में कोई चलने वाला ही नहीं, महीने का खर्चा नहीं होता है आजकल, तो उसमें क्या चलेगा। तो परिस्थितियां खराब ही है।
पुष्पा जब संगीत की बात करती हैं तो अपनी मुफलिसी को भूल जाती हैं। वो बताती हैं कि बचपन से ही गाने का ऐसा जुनून था कि पिता के साथ गांव में भजन गाती थी। वहां से संघर्ष का दौर शुरू हुआ तो अस्सी के दशक में कई मराठी और हिंदी फिल्मों में गाने का मौका मिला। उनके गीत उस दौर में बहुत पसंद किए गए।
हम चले नेक रास्ते पे, हमसे भूल कर भी कोई भूल हो ना।
कई पुरस्कार भी मिले, लेकिन अब इतनी शक्ति नहीं बची कि जीवन चलाने के लिए खुद कमा सकें।
स्टूडियो खोलने चाहिए या काम मिलना चाहिए आर्टिस्ट लोगों को, जो अभी ऐसी परिस्थिति है कि वो बेचारे कहीं शो भी नहीं कर सकते, बजाने वाले की परिस्थिति खराब है। तो सब
आपको इस दौरान पेंशन मिलता है सरकार की तरफ से?
नहीं, वही पेंशन मिलती जो तीन हजार एक सौ पचास, उससे क्या मिलता है ना मुझे कुछ रॉयल्टी मिलती है कुछ गाने की, कुछ नहीं।
तो आपको उस आप।
बॉलीवुड और मराठी फिल्मों के लिए कई गीतों को अपने सुरों से सजाने वाली पुष्पा का दर्द यह है कि अब उनके पास आमदनी का कोई जरिया नहीं है। उम्र ज्यादा हो चुकी है, जिसकी वजह से कोई शो नहीं कर सकती। कोरोना काल में बची कुची जमा पूंजी भी खर्च हो चुकी है और अब उन्हें राज्य और केंद्र सरकार से मदद की उम्मीद है। गायिका पुष्पा का कहना है कि उन्हें किसी की भीख नहीं चाहिए। अगर सरकार सांस्कृतिक कलाकारों का स्वाभिमान के साथ कुछ करना चाहती है तो उन्हें उनकी मदद करनी चाहिए।
फिलहाल महाराष्ट्र सरकार से उन्हें तीन हजार रुपए हर महीने मिलते हैं, लेकिन इतने पैसों में गुजारा करना मुश्किल है, इसलिए वो राज्य और केंद्र सरकार से मदद की अपील कर रही हैं।
महाराष्ट्र के खंडाला से डरा देने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहां एक फिल्म का स्टंट सीन शूट करते वक्त कार का संतुलन बिगड़ गया। बताया गया कि उस कार को पलटने के बाद एक जगह जाकर घिसटते हुए रुकना था, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया और वो कार उछलती हुई सामने से आई और किसी खिलौने की तरह पहाड़ी से पलटती हुई ढलान की तरफ बढ़ने लगी। जिस तरफ वो कार आ रही थी वहीं सीन की शूटिंग के लिए सेटअप लगा था, जिससे कार जा टकराई। वो कैमरे की ट्रॉली से टकराते हुए सड़क किनारे खड़ी सामान ढोने वाली एक गाड़ी से भिड़ गई। इस हादसे में स्टैंड के साथ कैमरा भी सड़क पर गिर गया और एक शख्स जख्मी हो गया। मैं हूं किशोर रजवानी, आज की ताजा खबर जारी है।